Hi guys, welcome, this is your sir Aditya Wadhwa और आज एक और खुशखबरी लेकर आ रहा हूं। कल संडे है, every Sunday we are coming up with what past year exam questions, जिस सीरीज का नाम हमने रखा है Chal Peeche। तो पीछे चलेंगे कल और आगे की तैयारी करेंगे। So I will see you all tomorrow as well, सुबह 11 बजे शार्प एवरी संडे मेरे को लाइव मिल जाना। बहुत सारा मजा आने वाला है, बहुत सारे बच्चे जुड़ेंगे, हम लोग आपस में कई सारे क्वेश्चंस करेंगे, कैलकुलेशंस करेंगे। It will be a 1 hour session, so I will see you all tomorrow as well. अब आज हम शुरू करते हैं अपना MCQ सेशन। तो आपके लिए सब कुछ youtube पे फ्री में लाद के रख दिया हमने, सारी चीजें, पास्ट ईयर क्वेश्चंस भी, MCQs भी, कॉन्सेप्चुअल वीडियोस भी थोड़ी बहुत डालता रहता हूँ, बट सारा कुछ फ्री में नहीं हो पाएगा। तो फुल कोर्स का, अ, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, डिस्क्रिप्शन में जाओ, फटाफट से फुल कोर्स खरीदो। कोई भी डाउट्स आए तो you have my number, you can call me any time. तो आज का सेशन हम शुरू करते हैं। आज के सेशन में मैंने टॉपिक टेकअप किया है यहाँ पर change in profit sharing ratio. Sir फटाफट से क्वेश्चंस दिखाओ। आज हमारा ट्वेल्थ सेशन, 12 वीडियोस पीछे की, अगर ये भी देखनी है तो नीचे playlist बनी हुई है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। लेट्स सी पहला क्वेश्चन यहाँ पर, out of the following which is not a part of change in profit sharing ratio. Change in PSR का पार्ट क्या नहीं है? Determination, uh, determination of sacrificing and gaining ratio. Sir ये तो होता ही होता है, ये तो सीखा ही हमने पहली बार, कॉन्सेप्ट कहां पे था? चेंज इन पीएसआर में। अकाउंटिंग ऑफ गुडविल, गुडविल का भी ट्रीटमेंट सर किया जाता है चेंज इन पीएसआर में। अकाउंटिंग ऑफ रिजर्व सर ये भी किया जाता है। तो रह क्या गया? Number 4, dissolution of partnership firm. Dissolution के अंदर पीएसआर चेंज नहीं होती, एडमिशन में भी होती है, यहां पर हमारे पास रिटायरमेंट में भी होती है, डेथ में भी होती है, बट डिसोल्यूशन में पीएसआर चेंज नहीं होती क्योंकि फर्म डिसॉल्व हो जाती है। और आगे बढ़ते हैं, A and B are partners in a firm sharing profits equally, equally बोले तो 1/2 और 1/2। With effect from 1st April 2020, they decided to share profits in the ratio of four is to three. Due to change in profit sharing ratio, A's gain or sacrifice will be. I guess हम लोग ये वाला ऐसा एक क्वेश्चन कर चुके हैं, तो A के बारे में बात करनी है। A की ओल्ड रेशो जो थी दैट वाज 1/2, जो न्यू है उसकी वो है हमारे पास 4/7। तो पहली चीज तो ये देखो, पहले A के पास आधा शेयर था, अब यहाँ पर ये आधे से ज्यादा है, 7 का आधा होता है 3.5, न्यूमरेटर में है 4, तो दैट मीन्स A एक तो गेन कर रहा है, और गेन कितना कर रहा है वो हमें देखना है यहाँ पर। बी और डी तो डेफिनेटली नहीं answer because A is gaining. अब ए और सी में से क्या आंसर होगा, लेट सी दैट यहाँ पर। तो अब हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा गेनिंग रेशियो के लिए, न्यू माइनस ओल्ड, तो 4/7 माइनस 1/2, फटाफट से कर लो भाई, एलसीएम आ गया 14, दिस विल बी 8, और यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा 7, दैट मीन्स ए इज गेनिंग यहाँ पर 1/14 शेयर। और आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे कहता है assets are revalued and liabilities are reassessed at the time of change in, uh, PSR, so that profit sharing ratio जब चेंज होती है तब हम अपने एसेट्स को रीवैल्यू करते हैं या रीअसेस करते हैं लायबिलिटीज को। क्यों करा जाता है ऐसा? हम इसीलिए ऐसा करते हैं ताकि जो गेनिंग पार्टनर है जो हमारे पास गेनिंग पार्टनर है उसको अनड्यू एडवांटेज ना मिले आगे जाके, और अभी जो सैक्रिफाइसिंग पार्टनर है उस बेचारे के साथ कुछ भी आगे जाके कम ना मिले उसे। तो यहाँ पर पहला option A point, assets and liabilities are shown at their present values. नहीं, प्रेजेंट वैल्यूज पे आप दिखाओ ना दिखाओ फर्क नहीं पड़ता, हम लोग यहाँ पे हिस्टोरिकल कॉस्ट कॉन्सेप्ट भी फॉलो कर सकते हैं। So this is not our answer. Gaining partner is not put to an advantage, बिल्कुल ठीक बात कि गेनिंग पार्टनर को कोई एडवांटेज ना मिल जाए अनड्यू, और सैक्रिफाइसिंग पार्टनर को कोई भी डिसएडवांटेज ना मिल जाए। तो हमारा B part is the answer. C part और डी पार्ट को आप हटा सकते हो, रीड करना चाहते हो तो रीड कर लो। और आगे बढ़ते हैं बेटा। Raju and Gaurav were partners in a firm sharing profits and losses in the ratio of two is to one. With effect from 1st January, they decided to share profits and losses equally. Individual partners gain due to change in gain या sacrifice due to change in ratio will be. सबसे पहले ये देखो, यहाँ पर हमारे पास पार्टनर्स थे राजू और गौरव, ओल्ड रेशो और यहाँ पर न्यू रेशो जो इनकी थी वो लिख लो। पहले ये लोग कर रहे थे टू इज टू वन, अब ये कर रहे हैं यहाँ पर इक्वली, यानी कि वन इज टू वन। तो पहले तो आप ये समझना कि राजू की बात करते हैं इंडिविजुअली, पहले राजू को टू थर्ड शेयर मिल रहा था, अब वन बाय टू शेयर मिल रहा है, यानी कि पहले राजू को ज्यादा शेयर मिल रहा था, अब राजू को कम शेयर मिल रहा है। तो हमें इतना पता लग गया राजू यहाँ पर सैक्रिफाइस कर रहा है। तो यहाँ पर या तो ऑप्शन, अ, ए हटा दो, ए ऑप्शन नहीं होगा आंसर, सी ऑप्शन नहीं होगा, राजू इज सैक्रिफाइसिंग, तो हमारा ऑप्शन बी या डी में से है। अब इसमें देखते हैं हम लोग निकाल लेते हैं। तो सैक्रिफाइसिंग रेशो का फॉर्मूला ओल्ड माइनस न्यू, ये मैंने आपको सिखाया था, सॉन्ग वर्ड एक एब्रीवेशन था हमारे पास। ओल्ड रेशो है टू बाई थ्री, न्यू रेशो है वन बाई टू, तो दिस विल बी सिक्स यहाँ पर हमारे पास एलसीएम, और इधर हम ले लेंगे four minus three, this is one by six. तो राजू भाई साहब सैक्रिफाइस कर रहे हैं वन सिक्स, तो यहाँ पे मेरे को बी ऑप्शन दिख गया। पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, छोटा सा एक पार्ट सॉल्व कर लोगे वहीं से आंसर निकल के आ जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन हमारे पास आज की क्लास का। Raman and Rajan were partners in a firm sharing profits और losses in the ratio of three is to one. With effect from first January they agreed to share profits in the ratio of two is to one. Due to change in PSR Rajan's gain और सैक्रिफाइस। तो राजन का गेन या सैक्रिफाइस निकाल लो। राजन को पहले कितना मिलता था? राजन को पहले मिलता था वन फोर्थ शेयर, थ्री इज टू वन थी ना रेशो। फिर उसके बाद कितना मिल गया न्यू में? राजन को मिलने लग गया यहाँ पर वन थर्ड, तो यानी कि राजन ने गेन करा है। तो sacrifice will not be an option. Rajan यहाँ पे गेन कर रहा है, गेन कितने से कर रहा है वो निकाल लेते हैं। गेनिंग के लिए हम लोगों को न्यू माइनस ओल्ड करना पड़ेगा। तो gain is equal to new minus old. New था वन थर्ड, पहले था वन फोर्थ, नीचे एलसीएम ट्वेल्व आ जाएगा, यहाँ पर फोर माइनस थ्री, तो इसका गेन आ जाता है यहाँ पर वन बाई ट्वेल्व। तो our answer is gain one by twelve, ये रहा A option. So that's all. I hope आप लोगों को ये एमसीक्यू समझ में आए। अब एमसीक्यूज में थोड़े बड़े-बड़े क्वेश्चंस आ रहे हैं which are not one markers, one markers कम आ रहे हैं, बट कोई बात नहीं, जो भी आ रहे हैं हम सारे करेंगे, कॉन्सेप्ट खुलेगा। So I see you all tomorrow, कल मिलूंगा। एमसीक्यू तो होगा ही होगा रात को साढ़े आठ बजे, बट साथ में हमारे पास सुबह मॉर्निंग में लाइव सेशन भी होगा। Don't miss that, link is in the description. I will see you tomorrow, bye bye, take care.